नमस्कार मैं हूँ आरेन और आप वह समय आरेन पोर पाइब इसके सल्वाइब जैसा कि आप सभी दोगों पता है कि बिहार ने आलेडी अपने सिच्छक भर्ती के सभी रिजल्ट जारी कर दी गए है लेकिन सिच्छक भर्ती को लेकर काफी बड़ा बवाल ख़़ा हुआ है काफी कैनिरेट हैं जो बता रहे हैं कि रिजल्ट में काफी बड़ी गड़बड़ी हुई है तो मैं आपनों को एक रिजल्ट दिखाने वाला हूँ जिससे ये सावित हो जायाएका कि BPC रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है ये बात सावित हो जायाएका जैसे इस रिजल्ट को आप लोग दे सकते हैं यहाँ पे रिजिस्टेशन नंबर लिखा गया था यहाँ पे रो नंबर मैं आपनों को यह नहीं लिखा सकता ये देखे क्लास 125 का रिजल्ट है ये ये रिजल्ट है एक फीमेल केंडिडेट का देख लिजे इनका मार्क है टोटल 47 नंबर है और क्वालिफाइंग पेपर में इनका 62 नंबर है और ये ST कटेगरी की फीमेल केंडिडेट है और आप तो ग्यानते हैं जैसा कि BPSC ने आज लेड़ी कटाव भी जारी कर दिया गया है मैं आपनों कटाव दिखा देता हूँ यहाँ पे देख लिजे BPSC रिजल्ट कटाव 1 to 5 देख लिजे अधर कटेगरी EWS, EBS, BC, SC, ST तो मैं बात करने वाला हूँ ST कटेगरी यहाँ पे 46, 49 क्यों लिखा गया है पहले नमर पे male candidate का कटाव मैंने लिखा है और 49 इसली लिखा है यह female candidate का कटाव है ठीक है, तो ST कटेगरी में female candidate की कटाव है 39 ठीक है, और यहाँ पे इनका कितना आया है, 40 से लेकिन इनका भी नाम नहीं आया है यानि कह सकते हैं कि इनका चैन जो है बिहार में 1 to 5 सिच्छक पत के लिए जो है चैन नहीं हुआ है ऐसे ही एक दो और रिजल्ट मिले हैं जिसमें यह गरबड़ी पाई गई है यह तो बस 1 to 5 की मैं बात कर रहा हूँ लेकिन काफी सारे कंडिट का मानना है कि 9 से 10 ग्यारवी बारवी के रिजल्ट में भी यह गरबड़ी पाई गई है तो अब BPSC रिजल्ट पर काफी बड़ा सवाल उठ रहा है कि क्या BPSC जो है अपना रिजल्ट फिर से चारी करेगी वहीं अगर रिजल्ट को देकर BPSC चेर्मेन की बात करें तो उनका मानना है कि BPSC से चारी भाग द्वारा BPSC रिजल्ट में एक दो गरबड़ीया देखनों को मिली है कुछ I.O के कंडिडेट हैं जिनका जो है जिछक पत के लिए चैन हो चुका है तो BPSC जो है फिल्टर लेयरिंग का काम कर रही है BPSC चेर्मेने आल्रेड़ी ट्वीट करके जानकारी दिये है कि कुछ I.O के कंडिडेट हैं जिनका जो है आल्रेड़ी चैन हो चुका है उन्हें वो बाहर का रास्ता जल्द दिखाएगी और वो अपने रिजल्ट में जल्दी सुधार करेंगी और अगर रिजल्ट को लेकर बात करें तो ज़्यादा चेंजिस देखने को नहीं मिलेगा बता जा रहा है कि 2 नॉवंबर को CM नितिस कुमार जो है उन सिच्चकों को जो है नियुक्ति पत्र बाटेंगी जिनका जो है चैन हो चुका है और BPSC चेर्माइन की बात करें तो उन्होंने आलेडी उन्होंने आलेडी ये बयान दिया है कि अब सिच्चक भरती के रिजल्ट को लेकर जादा जो है देखने को नहीं मिलेगा केवल कुछ ही रिजल्ट है जो आयोग्य है उन्हें ही BPSC जो है सुधार करने का प्रयास कर रही है और उन्होंने बिहार की अगली भरती को लेकर बयान दिया है कि बिहार में जल्दी आप लोगों को एक लाग तसजार सिचकों की भरती फिर से देखनों के मिलेगी जिसमें जो है B8 केंडिडेट के लिए काफी अच्छा मुका है ये भरती जल्दा आने वाली है नॉवंबर में ही इसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा तो ये थी बिहार सिचक भरती के रिजल को लेगर कुछ लेटिस्ट अपडेट अगर आप लोगों जानकारी पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को जोगों से सब्स्राइब करेगा तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यमाद